आज का मेरा टॉपिक है किसी भी वेडिंग फ़ोटो को अगर रिटच करना हो, Color Balance करना हो तो किस तरीके से करेंगे। आज उसी का ट्यूटोरियल हम लेके आए हैं। आप लोग अगर इंटरेस्टेड हैं तो हमारे वीडियो को पूरा देखें। हमारे डिस्प्ले पे जो फोटो देख रहे हैं ये ओरिजिनल फ़ोटो है और जब हम इसे रिटच करेंगे तो किस तरीके से दिखेगा ये आपके सामने इस तरीके का है। तो आप आफ्टर बिफोर एक बार देख लें। ये मेरा रहा ओरिजिनल फ़ोटो और जब हम इसे रिटच किए तो इस तरीके का ये फ़ोटो बन के आया है। तो इसको हम कैसे बैलेंस करेंगे, किस किस चीज़ का यूज करेंगे, आज इस वीडियो में आपको पूरा क्लियर ही हम बता देंगे। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे वीडियो अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम ओरिजिनल फ़ोटो को रखेंगे और ये फ़ोटो को डिलीट कर देंगे। मतलब कि जो हमने काम किया था आपके सामने जो डिस्प्ले पे दिख रहा है वो हम रिटच किया हुआ फ़ोटो दिखा रहे हैं और मेरे पास ओरिजिनल फ़ोटो ये है। तो जो रिटच किया हुआ फ़ोटो हम उसको डिलीट कर देंगे। यहाँ से डिलीट हम इसको कर देते हैं। अब ये रहा मेरे पास ओरिजिनल फ़ोटो और इसको हम रिटच करेंगे। कैसे करेंगे, क्या-क्या करते हैं, आप ध्यान से देखें और समझें। सबसे पहले हम इसका एक कॉपी बनाएंगे, कंट्रोल जे प्रेस करके। आपको कॉपी बनाने का ज़रूरत नहीं है, हम आफ्टर बिफोर के लिए हम एक कॉपी बनाए हैं। अब देखिए ये तो हम कंट्रोल जे प्रेस करके एक इसका कॉपी बनाए हैं। फोटो को आप कंट्रोल प्लस से थोड़ा सा जूम कर लें ताकि आपको डिटेल पता चले। सबसे पहले तो देख रहे होंगे फेस पे दो तीन जगह पिंपल्स है, तिल है, तो इसको हम सबसे पहले रिमूव करेंगे। रिमूव करने के लिए आप यहाँ आप जाएं, यहाँ पे आप देखिएगा स्पॉट हैंडिंग ब्रश टूल एक ऑप्शन दिया हुआ रहता है, उस पर आप जब क्लिक करेंगे यहाँ से आप देख सकते हैं ये वाले ऑप्शन है फर्स्ट वाला, इसको आप क्लिक कीजिए और जहाँ जहाँ आपको तिल दिख रहा है वहाँ पे सिर्फ आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा ऑटोमेटिक वहाँ से तिल गायब हो जाता है। यहाँ पे है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ अगर ये सर्कल को आपको बड़ा करना है या छोटा करना है तो आप माउस के बटन से अपोजिट क्लिक करें और यहाँ से देखिए इसका साइज बढ़ाने का और घटाने का आ जाएगा। माउस के अपोजिट क्लिक करना है। जैसे आपको यहाँ बिंदी दिख रहा है, बिंदी पे अगर क्लिक करते हैं तो बिंदी यहाँ से गायब हो गया। तो ये आप सबसे पहले तो यहाँ जो तिल है कोई या फिर आपको पिंपल्स है तो आप पहले रिमूव कर लें इसको। जैसे यहाँ पे हमने क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ, तो ये सारे रिमूव हो गया। रिमूव होने के बाद आपको कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल एम प्रेस करना है और कर्व खोलना है। कंट्रोल एम, कंट्रोल एम हम जब प्रेस करेंगे तो ये कर्व खुलेगा।
या फिर आप इमेज में जाएंगे, एडजस्ट में जाएंगे और यहाँ पे देखिए एक कर्व का ऑप्शन है और इसके बगल में शॉर्टकट की लिखा हुआ रहता है। शॉर्टकट की आप एक बार याद कर लीजिएगा तो बेहतर होगा काम करने में, थोड़ा सा स्पीड आपका बढ़ जाएगा। तो कंट्रोल एम से आप कर्व के पास जा सकते हैं या फिर इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ से कर्व सेलेक्ट करें। कर्व को हम जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो कुछ इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। आप यहाँ से बीच से पकड़ें और थोड़ा सा ऊपर के ओर लेके चले जाएं। कर्व को हम थोड़ा सा यूज करेंगे बस, और यहाँ से आप ओके करें। कर्व यूज कर लिए। अब हमको लेवल इसका चेक करना है कि लेवल कितना तक हम लेके जा सकते हैं। तो लेवल का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल एल। कीबोर्ड के बटन से आप कंट्रोल एल प्रेस करें या फिर आप इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ पे देखिए लेवल लिखा हुआ, उसके बगल में शॉर्टकट की है। कंट्रोल एल प्रेस करेंगे तो ये लेवल खुल जाएगा। तो लेवल को आप यहाँ से आप थोड़ा सा बढ़ाइए और हाईलाइट को यहाँ से और शैडो को आप कम कर दीजिए, मतलब थोड़ा थोड़ा इसमें हम बढ़ाएं और इसको कम किए। तो आप आफ्टर बिफोर दिखाते हैं आपको। पहले मेरा फोटो ऐसा था और अभी ऐसा है, तो कितना चेंज हो गया है। मात्र दो चीज यूज किए हैं, हम कर्व यूज किए हैं और लेवल को यूज किए हैं। कर्व और लेवल यूज किए हैं, इसी में आपको आफ्टर बिफोर पता चलेगा कि कितना अंतर हो चुका है फोटो में। यहां तक समझ में आ गई होगी बात। अब इसका बैलेंस करेंगे। बैलेंस करने के लिए सबसे पहले तो आप कंट्रोल बी प्रेस करें, Color Balance खुलेगा, कंट्रोल बी इसका शॉर्टकट की होता है। और आप इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और देखिए यहाँ Color Balance लिखा हुआ है, उसके बगल में शॉर्टकट की है। कंट्रोल बी प्रेस करेंगे और यहाँ पे आप हाईलाइट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हाईलाइट पे क्लिक कीजिए, येलो है, सियान है, ये सब है, रेड ग्रीन ब्लू। तो सबसे नीचे ब्लू, इसमें पीला टोन पकड़ा हुआ है, तो ब्लू के तरफ अगर येलो को हम ले जाएंगे तो ये ब्लू खत्म हो जाएगा, सॉरी येलो खत्म हो जाएगा। यहां से हम इसको थोड़ा सा कम करेंगे तो आप देख सकते हैं मेरा फेस पे जो पीला टोन था वो थोड़ा सा रिमूव हो गया। बस इतना ही काम है इसका। आप अगर फोटो आपका पूरा डैमेज है तो आप उसे एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें यूज करेंगे सेलेक्टिव कलर का। सेलेक्टिव कलर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होता है। सेलेक्टिव कलर का शॉर्टकट की होता है alt I A S, alt I A S आप याद कर लीजिए, या फिर हम आपको मेनू की तरफ से बता देते हैं। आप इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहां से देखिए सेलेक्टिव कलर है। इसका शॉर्टकट की लिखा हुआ नहीं रहेगा, आपको याद करना पड़ेगा अल्ट आई ए एस। यहां से अल्ट आई ए एस प्रेस कीजिएगा तो इस तरीके का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा।
इसमें क्या करना है, सबसे पहले आप येलो का यूज कीजिए। तो यहाँ से आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे बहुत सारा कलर है। कलर को कैसे यूज करना है ये चीज़ को समझिए। जैसे ब्लैक हमने यहाँ से लिया और ब्लैक को हम कम करेंगे तो जहाँ जहाँ मेरा एरिया में ब्लैक है वो पूरा डार्क हो जाएगा, मतलब और डीप हो जाएगा। तो इसको हम जितना है उतना अभी रहने देते हैं। और जैसे रेड है, रेड को लिए और यहाँ से जब कम करेंगे तो रेड ही जो है पूरा रेड कम हो जाएगा। तो इसको हम अभी जीरो कर दिए। सबसे पहले हम यूज करेंगे यहाँ से येलो को। येलो को हम थोड़ा सा यहाँ से इधर पकड़ के आगे की ओर लेके जाएंगे और यहाँ फिर एक येलो और है, सॉरी यहाँ ब्लैक है, यहाँ येलो है। तो येलो को आप थोड़ा सा इधर के ओर लेके जाएंगे तो मेरा फेस पे जो पूरा येलो था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया। आप ध्यान दीजिए, हम आपको फिर से दिखाते हैं। जीरो इसको किए, जीरो किए। सबसे पहले आप येलो को पकड़ें और इसको कम करें, ठीक है, और इसको जो ब्लैक है ब्लैक को थोड़ा सा कम करें। तो आप देख रहे होंगे कि फेस पे जितना भी येलो टोन पकड़ा हुआ था वो बिल्कुल रिमूव हो चुका है। अब इसमें कुछ नहीं करने का ज़रूरत है, आप सिर्फ यहाँ से एक बार रेड को ले लें। रेड को लेने के बाद आप यहाँ सबसे नीचे ब्लैक होता है, ब्लैक को आप थोड़ा सा कम कर लें तो ये जहाँ जहाँ से रेड एरिया है वो आपको थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। जहाँ रेड है ना कि आपका ब्लैक को ये डार्क कर देगा, ना येलो को डार्क करेगा, सिर्फ जहाँ पे रेड होगा उसी को डार्क करेगा ये। उसके बाद हम यहाँ से ब्लैक लेंगे, ब्लैक को आप थोड़ा सा यहाँ कम कर लीजिए तो जहाँ जहाँ ब्लैक एरिया है उसको थोड़ा सा डीप कर देता है। उसके बाद ओके, तो आप आफ्टर बिफोर इसका देख सकते हैं। पहले मेरा फोटो इस तरीके का था और अभी ऐसा है। तो आप चेंजेस तो पूरा देख रहे होंगे कि किस तरीके से ये चेंज होता है। दो तीन चीज का यूज कीजिए, आप फोटो बहुत ही अच्छा से आप बैलेंस करना सीख जाएंगे, बहुत अच्छा क्रिएटिव फोटो आप बना सकते हैं। इतना हो गया। अब अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा लाइट का कमी है या फिर कंट्रास्ट करना है या फिर ब्राइटनेस को बढ़ाना है तो उसका शॉर्टकट की होता है alt I A C. Alt I A C से आपको कंट्रास्ट और ब्राइटनेस बढ़ाने का ऑप्शन आ जाता है। और अगर आपको मेनू के तरफ से जाना है तो इमेज में जाए, एडजस्ट में जाए और यहाँ पे आप देखिएगा ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट एक ऑप्शन दिया हुआ है। इसको जब क्लिक कीजिएगा तो दो खुलेगा, ऊपर में ब्राइटनेस है और नीचे कंट्रास्ट है। तो आप ब्राइटनेस के तरफ जितना बढ़ाइएगा तो उतना ब्राइट हो जाएगा। तो आप अपने फोटो के अनुसार इसमें आप लाइट बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। तो एक्चुअली मेरा फोटो लगभग ठीक ही था तो इसमें हमको लाइट बढ़ाने का कोई ज़रूरत नहीं है, हम इसको जीरो रखते हैं। और कंट्रास्ट, कंट्रास्ट को आप कम कीजिएगा तो थोड़ा सा फोटो उभर जाएगा। मतलब जो जो कंट्रास्ट करने से फोटो थोड़ा सा जो आपका दबा हुआ फोटो थोड़ा सा उभर जाता है। तो मान के चलिए कि हम यहाँ से लगभग लगभग हम थ्री फोर के आसपास हम इसको बढ़ाएं और आपको लगता है कि लाइट कम है तो आप इसको भी थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो कुछ इस तरीके का दिखेगा। ये हो गया। अब देख सकते हैं कि आफ्टर बिफोर मेरा कैसा है। तो ये पहले मेरा फोटो ऐसा था और अभी ऐसा है। तो इतना चार पांच चीज़ का यूज कीजिए और फोटो आप खुद से अंतर देखिए कि कितना चेंज होता है फोटो में। और फिर भी अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम कोशिश करेंगे आपको पूरी तरीके से समझाने का। तो आज का ट्यूटोरियल मेरा इसी पे था और कैसा लगा मेरा वीडियो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। फोटोशॉप में कुछ भी सीखना हो, कुछ भी समझना हो, कोई भी टॉपिक के बारे में जानना हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और बताएं, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल आपके सामने ज़रूर लेकर आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो, और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।